स्टार्टिंग में हम रुकिया को देखते हैं। कुछ सोल रिपर रुकिया को एग्जीक्यूशन वाली जगह पर लेके जा रहे होते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है केनपाची पर। केनपाची ओरिहिमे को पूछता है, हम किस रास्ते से जाएँ? तभी याचिरू बोलती है, हम इस रास्ते से जाएँगे, कैनी। तभी इकाकू बोलता है, हमें ओरिहिमे के रास्ते पर जाना चाहिए, ल्यूटेनेंट को डायरेक्शन गाइड करना नहीं आता। तो याचिरू इकाकू पर थूकती है और उसको चिढ़ाती है। तो इकाकू को गुस्सा आता है तो यामीचिका इकाकू को शांत करता है। तभी केनपाची बोलता है, अभी तुम सब शांत हो जाओ, मैं मेरे हिसाब से जाऊंगा। तो सब मान जाते हैं। फिर सीन शिफ्ट होता है उर्यू पर और वो बटरफ्लाई को देख के बोलता है, कितनी सुंदर बटरफ्लाई है। तो गांजू बोलता है, देखो ये उर्यू बटरफ्लाई को देख के खुद से बातें कर रहा है। तो उर्यू बोलता है, तुम मुझे चिढ़ाना बंद करो और तुम मुझे मेरे फर्स्ट नाम से मत बुलाओ। तभी दोनों आपस में बहस करते हैं। तभी चैट बोलता है, तुम्हें कुछ सुनाई दे रहा है? तो गांजू बोलता है, हाँ तुमने अभी बताया तो मेरा ध्यान गया। तो उर्यू बोलता है, शायद ये लोकल सामुराई ड्रामा होगा। तभी दीवार को तोड़ के वहाँ केनपाची आता है। तो गांजू डरते हुए बोलता है, तुम यहाँ क्या कर रहे हो केनपाची ज़राकी? और वो यामीचिका को देख के बोलता है, और तुम भी यहाँ हो, मुझे तो लगा था कि तुम फिर से नहीं मिलोगे। तो यामीचिका बोलता है, मुझे भी यही लगा था और मैं अगले फेसेस को कभी नहीं भूलता। तो गांजू बोलता है, मैं बताता हूँ, अगर ये बैंडेजेस ना होती तो मैं तुमसे भी ज़्यादा हैंडसम दिखता हूँ। तभी ओरिहिमे केनपाची के पीछे से निकलती है तो सब लोग ओरिहिमे को देख के शौक हो जाते हैं। तभी ओरिहिमे बोलती है, हे उर्यू, चैड, गांजू, मैं तुमको जिंदा देख के बहुत खुश हूँ। तभी याचिरू ओरिहिमे को पकड़ के नीचे खींचती है और उससे मस्ती करती है। तभी सीन बयाकुया पे शिफ्ट होता है और एक सोल रिपर बयाकुया को देख के बोलता है, मास्टर बयाकुया, अभी टाइम हो गया है, आप सोग्योकू के लिए जा सकते हो। तभी बयाकू वहाँ पे एक कबर्ड खोलता है और वो बोलता है, अभी मैं जा रहा हूँ हिसाने। तभी सीन तेत्सु जायमोन पर शिफ्ट होता है। वो अपने कैप्टन के को पास जाकर माफ़ी माँगता है और बोलता है, सॉरी मास्टर, मैं टॉयलेट में सो गया था, आप मुझे मार दो, यही मेरी पनिशमेंट होगी। तो कैप्टन कोमामारू बोलता है, कोई बात नहीं तेत्सु जायमोन, सारी प्रिपरेशन हो गई है, तुमने कोई ब्लेम लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो तेत्सु जायमोन थैंक यू बोलता है। तभी कोमामारू बोलता है, तुम्हें छुपाने की कोई ज़रूरत नहीं है, तुम्हें चिंता हो रही है कि तुमने लगता है कि मुझे ये एग्जीक्यूशन को लेके डाउट होगा, इसीलिए तुम जानबूझकर लेट आए तो मुझे सोचने के लिए और टाइम मिल जाए। तभी टेत्सुजाइमोन बोलता है, हाँ मास्टर। तो कैप्टन बोलते हैं, मुझे कोई डाउट नहीं है, मेरी लॉयल्टी और डेडिकेशन हेड कैप्टन यामामोटो के लिए बहुत ज़्यादा है, उन्होंने जो बोला मैं वही करूँगा। जब मैं अकेले था और कोई मुझे हेल्प नहीं करता था मेरे चेहरे की वजह से, तभी कैप्टन यामामोटो मेरे पास आए और मेरे पर पूरा भरोसा किया, इसीलिए मैं उनके लिए कुछ भी कर सकता हूँ। अगर वो मेरे से मेरी लाइफ भी मांगे तो मैं दे दूँगा। तभी वहाँ पे कैप्टन टोसेन और उसका लेफ्टिनेंट हिसागी आते हैं। वो बोलते हैं, ऑफ कोर्स मेरे लिए भी सेम ही है, मुझे कोई डाउट नहीं है। मुझे लगता है कि मैं और तुम, हम दोनों सेम रास्ते पर चल रहे हैं। तभी सीन शिफ्ट होता है एक और लेफ्टिनेंट पर। वो बोलता है, और हमारी नाक में दम कर दिया है, हमें बहुत मुसीबत हो रही है ये रियोका की वजह से। और यहाँ पे आधे कैप्टन्स तो आर्ग्यू कर रहे हैं एग्जीक्यूशन को लेके। तभी कैप्टन बोलती है, मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता ये सही है या गलत, मैं खाली मिशन में ही इंटरेस्टेड हूँ और मैं स्क्वाड टू की कैप्टन हूँ, तो मुझे जो मिशन मिलेंगे मैं उसे पूरा करूँगी। और तुम ओमाइडा, तुम्हें भी अपनी स्क्वाड के लिए वफादार रहना होगा। अगर तुमने चीट किया तो मैं तुम्हें भी मार दूंगी। तभी सीन केनपाची पर शिफ्ट होता है। तभी चैट बोलता है, एक और गलत रास्ता। तभी उर्यू बोलता है, मैं एक्सप्लेन करता हूँ, एक बड़े ग्रुप को बड़ी जगह पर गाइड करने में छोटी छोटी गलतियाँ तो होती है। तभी इकाकू बोलता है, मैंने तो पहले ही बोला था कि लेफ्टिनेंट को कोई डायरेक्शन गाइड करना नहीं आता। तभी याचिरू इकाकू के सर को काट देती है तो इकाकू बोलता है, कोई इस क्रिएचर को मेरे सर से हटाओ। तभी यामिचिका केनपाची को बोलता है, कैप्टन। तभी केनपाची बोलता है, तुम सबको खुद पर शर्म आनी चाहिए, छुप कर अपना स्पिरिचुअल प्रेशर को छुपा कर बोल रहे हो, ऐसा कोई कैप्टन को शोभा नहीं देता, बाहर निकलो। तभी कोमामारू बाहर आके बोलता है, तुम्हें बात करना नहीं आता और तुम्हें पता है कि तुमने ये क्या कर रहे हो। तो कैन तो तभी वो लोग बाहर आते हैं और टोसेन बोलता है, तुम इन रयोका के साथ यहाँ क्या कर रहे हो? तुम अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट खो चुके हो हारने के बाद ज़रा की। तभी माकी माकी बोलता है, captain Komamaru, captain Tosen, lieutenant Tetsuzaemon, lieutenant Hisagi, अरे नहीं। तभी यामिचिका बोलता है, तुम डरो मत माकी माकी, हम उससे ज़्यादा हैं। तभी केनपाची बोलता है, चुप रहो तुम, तुम्हें किसने कहा कि तुम ये फाइट में इन्वॉल्व होंगे? मैं ही अकेला ये फाइट लड़ूंगा, इससे मुझे प्रैक्टिस हो जाएगी। तो कोमामारू बोलता है, तुम्हें लगता है तुम हम चारों से अकेले फाइट कर पाओगे केनपाची? तभी केनपाची बोलता है, तुम बहुत बोलते हो कोमामारू, तुम खाली फाइट स्टार्ट करो और तुम चारों मेरे पर एक साथ हमला करना। अगर तुम एक साथ हमला करोगे तो शायद तुम मुझे चोट पहुंचा सकते हो। तभी माकी माकी पूछता है, हम क्या करें केनपाची? तो केनपाची बोलता है, तुम यहाँ से चले जाओ वरना तुम खाली मेरे रास्ते में आओगे। तभी याचिरू बोलती है, हमें चिंता करने की कोई बात नहीं है, कैनी को मज़ा आ रहा है। तभी वो केनपाची को बोलती है, हम इचिगो को ढूंढते हैं, तुम इन लोगों के साथ मज़े करो, ओके कैनी? तभी केनपाची बोलता है, मैं भी वहाँ जल्दी आ जाऊँगा। तभी याचिरू बोलती है, जिगलीज मसल मंकी पेंसिल, चलो हम चलते हैं। तभी उरियो खुद से बोलता है, क्या मुझे अभी पेंसिल निकनेम मिला है? तभी सब वहाँ से चले जाते हैं। तभी टोसेन बोलता है, तुम्हें लगता है तुम हम चारों को इजीली हरा सकते हो? तभी ओरिहिमे याचिरू को पूछती है, तुम्हें सच में लगता है हम केनपाची को अकेले छोड़ के आ गए? वो उन चार है और केनपाची अकेले। तो याचिरू बोलती है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, भले वो कितने भी हो, पर कैनी उन्हें हरा सकता है। तभी उनको पता चलता है कि यामिचिका और इकाकू वहाँ नहीं है।
तभी वहाँ पे इकाकू और यामिचिका पहुँच जाते हैं और बोलते हैं, हम दोनों ल्यूटेनेंट को संभाल लेंगे, ठीक है कैप्टन? तो केनपाची बोलता है तो तुम्हें भी फाइट करनी है तो ठीक है, पर तुम दोनों कोई अलग जगह लेके जाओ तो मेरे रास्ते में न आए, वरना मैं मार दूँगा। तभी टेत्सुजाइमोन आगे बढ़ता है और इकाकू बोलता है, एक डरपोक जो दूसरी स्क्वाड में ट्रांसफ़र हो गया क्योंकि वो ल्यूटेनेंट नहीं बन सका, उसको कोई राइट नहीं मेरे को लेक्चर देने का। तभी यामिचिका, तेत्सुजाइमोन, इकाकू और हिसागी वहाँ से चले जाते हैं। तभी कोमामारू अपना अटैक करता है केनपाची पर। तभी टोसेन कोमामारू को पूछने लगता है और बोलता है, पीछे हट जाओ तुम कोमामारू, अब मैं इसे संभालूँगा। और अपनी जानपाक्टो का नाम लेता है, सुजुमुशी निशिकी बेनिहिको। तभी ऊपर से बहुत सारी ब्लेड्स केनपाची पर गिरती है तो कोमामारू बोलता है, ये ख़त्म हो गया, कोई भी इस अटैक को रोक नहीं सकता, केनपाची भी नहीं। तभी केनपाची हँसते हुए बोलता है, तुम इतना ही कर सकते हो। तभी दोनों कैप्टन शॉक हो जाते हैं। तभी सीन रेंजी पर शिफ्ट होता है। वो बोलता है, ठीक है फिर मैं चलता हूँ। और वो योरुइची से पूछता है, तुम बताओ योरुइची, तुम्हें लगता है कि इचिगो बानकाई सीख लेगा, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है। तभी जांगेत्सु इचिगो को बोलता है, अभी तुम्हारे पास टाइम बहुत कम है इचिगो, इसीलिए मैं तुम पर रहम नहीं करूँगा। तो इचिगो बोलता है, मैं चाहता भी नहीं कि आप मेरे से इजीली अटैक करो। तभी इचिगो के चारों ओर जांगेत्सु ही जांगेत्सु आ जाते हैं। तभी योरोइची रेंजी से पूछती है, रेंजी तुम मुझे ये बताओ कि तुम्हें याद है जब तुम पहली बार चलना सीखे थे? तो रेंजी बोलता है, ये तो किसी को भी याद नहीं होगा। तो योरोइची बोलती है, अगर तुम्हें याद नहीं है पर तुम अभी चल पा रहे हो, मतलब तुम कॉन्शियस नहीं थे, इसीलिए तो अभी तुम्हें कैसे पता कि कैसे चलते हैं। सब लोगों को ये पहले से ही पता होता है कि कैसे चलते हैं, जैसे कि चिड़िया को पता होता है कि कैसे उड़ते हैं और मछलियों को पता होता है कि कैसे तैरते हैं। इसको इंस्टिंक्ट कहते हैं। सारे लिविंग बीइंग्स इंस्टिंक्ट यूज़ कर सकते हैं अपनी नेचुरल पावर्स को ढूँढने में, ताकि जब टाइम आए तो वो उसे यूज़ कर सके। तो अभी इचिगो का फेस मुझे वही याद दिला रहा है, वो भी इंस्टिंक्ट है।
और इचिगो के अंदर कहीं ना कहीं वो पावर्स छुपी हुई है, इसीलिए मुझे उस पर बिलीव है कि वो बानकाई अचीव कर लेगा। तभी एपिसोड ख़त्म।